नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और अच्छे होंगे। तो दोस्तों, धनतेरस आने ही वाला है। इस बार धनतेरस 23 अक्टूबर रविवार 2022 को रहेगा। धनतेरस पर भूल से भी ना खरीदें ये चीज़ें, वरना गरीबी आपका पीछा जिंदगी भर भी नहीं छोड़ेगी। धनतेरस पर दिवालिया होने से बचना है तो इन चीज़ों का रखना होगा खास ख्याल। कंगाल होने से बचना है तो करें यह एक उपाय, कुबेर देव की बरसेगी कृपा और माता लक्ष्मी होंगी प्रसन्न। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ धनतेरस पे आपको क्या नहीं खरीदना चाहिए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको खरीदने से आती है दरिद्रता, और साथ में बताऊंगी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको धनतेरस पे खरीदना होता है बहुत ही शुभ। इन चीज़ों को खरीदने से होगी धन वृद्धि और माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरे वीडियो को लाइक शेयर कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों, धनतेरस पे धनवंतरी देवता और यम देवता की और कुबेर की पूजा करनी चाहिए। देवताओं के वैद्य माने जाते हैं धन्वंतरी देवता। धनतेरस के दिन धन्वंतरी देवता का जन्म दिवस होता है, यानी कि समुद्र मंथन के समय पर धन्वंतरी देवता हाथों में कलश भरकर यानी कि अमृत से भरा हुआ कलश लेकर अवतरित हुए थे। धनतेरस पर धन्वंतरी देवता की पूजा की जाती है और साथ में माता लक्ष्मी गणेश जी की भी पूजा हमको करनी चाहिए। धन्वंतरी देवता की पूजा करने से हमारे स्वास्थ्य की रक्षा होती है। आयुर्वेद में इनकी बहुत बड़ी महिमा बताई गई है। धनतेरस को धन त्रयोदशी भी कहा जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस का दिन खरीदारी के लिए शुभ माना जाता है। ज़्यादातर लोग इस दिन सोने चांदी के बर्तन, पीतल जैसी धातुओं लेकर आते हैं। माना जाता है कि इन चीज़ों की धनतेरस पर खरीदारी करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिनको खरीदने से परहेज करना चाहिए, परिवार में दरिद्रता आती है। तो आइए देखते हैं कि किन चीज़ों से हमको बचना चाहिए। तो सबसे पहला नंबर है कांच के बर्तन। धनतेरस पर लोग बर्तन तो खरीद लेते हैं, पर ये नहीं जानते कि कांच और चीनी मिट्टी के बर्तन को बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि कांच का संबंध राहु से माना गया है। तो इन चीज़ों को घर में नहीं लाना चाहिए। घर में तनाव बना रहता है और खर्चे बढ़ते हैं, दरिद्रता बनी रहती है। तो धनतेरस पर भूल कर भी कांच की चीज़ों को घर में ना लाएं। दूसरी चीज़ है दोस्तों नुकीली चीज़ें, जैसे कि कैंची, चाकू आदि नुकीली कोई भी चीज़ें हो सकती हैं। इन चीज़ों को धनतेरस पर नहीं लेके आना चाहिए। इन चीज़ों को लाने से घर में कलेश बढ़ता है और घर में अशांति बनी रहती है, और जहाँ अशांति होती है वहाँ माता लक्ष्मी जी का वास नहीं होता है। इसीलिए भूल कर भी इस दिन कोई भी पैनी चीज़ ना खरीदें। तीसरी चीज़ है दोस्तों चीनी की चीज़ें। घर में कभी भी चीनी की चीज़ों को धनतेरस पर नहीं लाना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें स्थायी रूप से नहीं होती हैं, लंबे समय तक नहीं टिकती हैं। ये चीज़ें कभी भी टूट फूट सकती हैं, ऐसे में इनमें बरकत नहीं होती है। तो इस तरह की चीज़ें भूल कर भी धनतेरस पे ना लेके आएं। चौथी चीज़ है लोहे के बर्तन।
लोहे के बर्तन को धनतेरस के दिन भूल कर भी नहीं लाना चाहिए। लोहे के बर्तनों का संबंध शनि ग्रह से माना जाता है। इस दिन लोहे के बर्तन लाने से घर में आर्थिक तंगी बनी रहती है, तो भूल कर भी धनतेरस पर लोहे के बर्तनों से बचना चाहिए। पांचवी चीज़ है एल्यूमिनियम के बर्तन। जी हाँ दोस्तों, एल्यूमिनियम के बर्तन भी हमको धनतेरस पर भूल कर भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि एल्यूमिनियम का संबंध राहु से माना गया है। राहु से जुड़ी हुई चीज़ें घर में दरिद्रता लाती हैं और इनको खरीदने से हमको बचना चाहिए। चलिए दोस्तों, पांचवी चीज़ आपको बताते हैं प्लास्टिक का सामान। प्लास्टिक का सामान भी भूलकर भी धनतेरस पर नहीं लेके आना चाहिए, ये बहुत ही अशुभ माना गया है। प्लास्टिक का सामान घर में लेके आने से बरकत नहीं होती है, तो इन बातों का आप ध्यान जरूर रख सकते हैं। और दोस्तों, धनतेरस के दिन काला रंग भी नहीं खरीदना चाहिए, काले रंग के वस्त्र भी नहीं खरीदना चाहिए। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि कौन सी चीज़ें नहीं खरीदना चाहिए, तो अब मैं आपको बता दूं कि धनतेरस पे कौन सी चीज़ें खरीदना होता है बहुत ही शुभ, जिससे माता लक्ष्मी होती हैं प्रसन्न और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। धनतेरस पर माता लक्ष्मी व गणपति जी की मूर्ति या फोटो लेके आना बहुत ही शुभ माना जाता है। चाहे तो आप धन्वंतरी देवता और कुबेर भगवान की भी फोटो या मूर्ति लेके आ सकते हैं। धनतेरस पर चांदी की चीज़ें और सोने की चीज़ें खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है और जैसे कि पीतल, तांबा, कांसा भी बहुत ही शुभ माना जाता है धनतेरस के दिन खरीदना। इस दिन सोने चांदी की चीज़ें खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। चाहे तो आप सोने चांदी की भी मूर्तियाँ घर में लेके आ सकते हैं। और इस दिन कलश खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि धन्वंतरी देवता समुद्र मंथन से कलश, अमृत से भरा हुआ कलश लेकर प्रकट हुए थे, तो इस दिन कलश खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। कलश को कभी भी खाली घर में लेके ना आए, उसमें आप चावल थोड़ा सा या फिर गेहूं भरकर या फिर कोई मीठी चीज़ भरकर घर में प्रवेश करें, बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से निवास करती हैं। इस दिन आपको खीले बताशे भी लेके आना चाहिए। खीले बताशे लेके आना बहुत ही शुभ माना जाता है धनतेरस वाले दिन। इस दिन मिट्टी के दिए घर पर लेके आना बहुत ही शुभ माना जाता है, तो आप मिट्टी के दिए या फिर मिट्टी के कोई भी बर्तन घर में जरूर लेके आइएगा। धनतेरस वाले दिन आपको सुपारी, नारियल, इस तरह की चीज़ें घर में लाना बहुत ही शुभ होता है, तो आपको ज़रूर लेके आना चाहिए। हो सके तो आप उल्लू की तस्वीर भी लेके आ सकते हैं और इसको अपने तिजोरी की वाली जगह पर आपको चिपका देना है, क्योंकि उल्लू माता लक्ष्मी जी का वाहन है, तो उल्लू से आपकी जो घर की समृद्धि है वो बनी रहती है। इस दिन आप सोने चांदी के जेवर भी खरीद सकते हैं, इनको खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन विशेषकर आपको झाड़ू लेके आना चाहिए। दोस्तों, छोटी सी झाड़ू लेके आए, लेकिन झाड़ू में माता लक्ष्मी जी का वास होता है, तो इस दिन झाड़ू जरूर लेके आएँ और उसमें कलावा बांधकर घर में प्रवेश करें और धनतेरस वाले दिन इनकी पूजा करें। इस दिन आपको खड़ा धनिया व गुड़ भी लेके आना चाहिए। धनतेरस के दिन आपको थोड़ा सा प्रसाद लगाना चाहिए और दीपावली की पूजा में विशेषकर धनिया और गुड़ का प्रसाद लगाना चाहिए, तो ये धनतेरस के दिन लाना बहुत ही शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन आप जैसे कि गुलाब के फूल या फिर कमल गट्टे या फिर श्रीयंत्र वगैरह भी आप लेके आ सकते हैं, बहुत ही शुभ माना जाता है।
तो है।
दोस्तों, मैंने आपको बताया कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको घर में लाना बहुत ही शुभ माना जाता है और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको लाने से अशुभता हमारे घर में आती है।
तो है।
चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। अगर आपको ये वीडियो बिल्कुल भी हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।